दोस्तों, ऐसा कोई सगा नहीं जो नौकरी लगा नहीं। बस नौकरी वही नहीं लगे जो मेहनत कर रहे थे और अपने माँ बापों के जो सपने हैं उनको पूरा करने की कोशिश कर रहे थे, जी तोड़ मेहनत कर रहे थे, बस केवल वही नहीं लगे। बाकी सब दो नंबर से फर्जीवाड़ों से खूब लगे, चाहे सरकार किसी की भी हो, लेकिन मेहनत करने वाले बेरोज़गारों को हमेशा निराशा मिली है। ये खबर देखकर मेहनत करने वालों के हौसले टूट जाते हैं, निराशा छा जाती है मन में, अंधकार आ जाता है कि हम पढ़ क्यों रहे हैं। उम्मीद नहीं होती कि क्या पता लगेंगे कि नहीं लगेंगे। जो पैसे हम आज इन्वेस्ट कर रहे हैं, ना जाने पापा मम्मी कैसे मेहनत करके लेके आ देते हैं। जब जिन हाथों में अब ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए उन हाथों में माँ बाप से पैसे लेने में बड़ी शर्म आती है, लेकिन करें क्या, करनी पड़ती है। उसके बाद जब ऐसी खबरें आती हैं तो दिल सहम जाता है। देखिएगा इस खबर को, देखिएगा। नौकरी खोर पाँच चिटर दो हज़ार परिचितों को दिलवाई नौकरी। दो हज़ार की नौकरी नहीं आती, पूरी भर्ती नहीं आती दो हज़ार की। इन्होंने दो हज़ार परिचितों को नौकरी दिलवाई। कितने परिचित होंगे यार, परिवार में इतने मेंबर ही नहीं होते। ठीक है, परिवार तक दिलवा दी होगी, दो हज़ार परिचित। शर्म आनी चाहिए इनको। श्रवण ने साठ से अधिक, पंकज ने दो सौ पचास रिश्तेदारों को नौकरी पर लगवा दिया। बड़ा नाम निकाला इन्होंने, इनको हाई तक नहीं लगती बेरोजगारों की। राजस्थान में पंद्रह साल से जड़ें जमा चुके पेपर माफिया बेनकाब होने लगे हैं। प्रदेश में चार माह पहले गठित एंटी चीटिंग सेल बनी थी। अब तक दस से ज़्यादा भर्तियों में पेपर लीक की कड़ियाँ जोड़ते हुए एसओजी ने संतानवे लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। भास्कर ने एसओजी की तीन हज़ार पन्नों की जांच रिपोर्ट खंगाली और तो चौंकाने वाले खुलासे हुए। नकल गिरोह के पांच मास्टरमाइंड अपने दो हज़ार से ज़्यादा रिश्तेदार परिचितों को सरकारी नौकरी लगवा चुके हैं। ये सभी फर्जी डिग्री, डेमी कैंडिडेट और पेपर लीक से सरकारी नौकरी लगे हैं। एसओजी 500 से ज़्यादा लोगों के खिलाफ जल्द ही मामला दर्ज करेगी। 500 से ज़्यादा के खिलाफ। एसओजी मुखिया वीके सिंह के पास एंटी चीटिंग सेल का जिम्मा है। सबसे पहले सब इंस्पेक्टर भर्ती मामले में तैंतीस ट्रेनी एसआई को गिरफ्तार किया गया। चार पांच मास्टर इनसे हुई पूछताछ में ही गिरोह में पांच मास्टरमाइंड सामने आए थे। इनसे पूछताछ में ब्लूटूथ में नकल करवाने, पेपर लीक करने, डमी कैंडिडेट बिठाकर नकल करवाने जैसे सत्तर से अधिक मामले सामने आए। इसके बाद एसओजी ने के हेल्पलाइन नंबर जारी किया तो कई क्लू इनसे मिले हैं। एसओजी के एएसपी राम सिंह शेखावत उनकी टीम ने जब कड़ियों को जोड़ना शुरू किया तो महज 25 दिन में मास्टरमाइंड जगदीश जियानी, श्रवण बाबल, पंकज चौधरी उर्फ बाम्बू, हर्षवर्धन मीणा, राजेंद्र कुमार यादव के सारे इस गिरोह का खुलासा हो गया। जांच में सामने आया कि इन सभी नौकरीखोर मास्टर मास चीटरों ने करीब 120 करोड़ रुपए से ज़्यादा की संपत्तियाँ बना रखी हैं। श्रवण गैंग के साथ थी ये गैंग है, देखिएगा मुकदमे इन परीक्षाओं में। जेल से बाहर आने के बाद श्रवण ने पटवारी है सी एच ओ टीचर भर्ती आर ओ भर्ती, वन रक्षक, वनपाल सहित अनेक भर्ती परीक्षाओं के पेपर आउट कराए। देखिएगा, इनको किसी को लाइब्रेरियन बनाया, किसी को कुछ बनाया, किसी को कुछ बनाया। देख के आपको सहम जाएँगे। राजेंद्र कुमार दो दो सौ परीक्षा के पेपर लीक करवा दिए इसने, राजेंद्र कुमार दो सौ परीक्षाओं के पेपर लीक, ठीक है ना। थर्ड ग्रेड से लेकर पता नहीं कौन कौन सी काज कितनी कितनी भर्तियाँ पंद्रह साल से करवा रहा था ये। हाँ, देखिएगा जगदीश कितनों को नौकरी लगा दी, इसको खुद को ही याद नहीं है। हर्षवर्धन ने पैंतीस परिचितों को पटवारी बनाया। ये खबरें आप देखिएगा, दिल सहम जाता है। जब हमारे घर वाले, हमारे माँ बाप जब पढ़ते हैं खबरें तो उनको क्या लगता होगा कि हम कहीं यूँ ही इनसे मेहनत नहीं करवा रहे या फिर ये मेहनत भी कर रहा है और नौकरी भी नहीं लगेगा। ऐसे हाल हैं। ये आज नहीं है, पिछली गवर्नमेंट की बात नहीं है, ये पंद्रह बीस सालों का खाका ऐसा है। कहीं तो इसमें से नौकरी करके रिटायर भी हो चुके होंगे, <laughs> लेकिन मेहनत करने वालों का ये ज़ख्म है कि बढ़ता नहीं, दर्द है कि मिटता नहीं। दोस्तों क्या करना चाहिए ऐसे लोगों के साथ? भजनलाल सरकार से निवेदन है, ऐसों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करें, लेकिन साथ में आप नौकरी भी निकाल दें। कहीं ऐसा भी ना हो सिर्फ कि आप इसी कार्रवाई में रह जाए और नौकरी ही भूल जाए, क्योंकि ये कार्रवाई चलती रहे, डर भी ज़रूरी है, लेकिन आप बेरोज़गारों को हताशा से दूर करने, उन्हें प्रोत्साहन के रूप में भी कम से कम भर्तियाँ निकाल दें जिससे वे पढ़ाई जारी रख सकें। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।